फ्रेंड्स, मैं Amjad Katat new morning classes के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप कैसे हो? मेरे को पूरा विश्वास आप सकुशल होंगे। हम आपके लिए लेकर आए पचास मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन भारत और विश्व भूगोल के, जो बार बार Competition exam में पूछे जाते हैं और आने वाले एग्जाम में ये पूछे जा सकते हैं। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर आप नए हो तो जल्दी से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको निरंतर नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो आने वाले एग्जाम रिट या अन्य जो भी एग्जाम है उसमें पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन पर। कैस्पियन सागर स्थित है ए रूस और ईरान के बीच, बी सऊदी अरब और मिस्र के बीच, सी मिस्र और लीबिया के बीच, डी लीबिया और इजराइल के बीच। तो इसमें राइट होगा हमारा आंसर ए रूस और ईरान के बीच। हाँ, नेक्स्ट देखिए आप, पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है ए कैस्पियन सागर, बी काला सागर, सी मृत सागर, डी एजियन सागर। तो ध्यान रहे इसमें सी नंबर ऑप्शन राइट होगा मृत सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? A Detroit motor car, B Havana cigar, C Sheffield cutlery, D Venice पोत निर्माण। यानी जो ये शहर हैं वो किससे संबंधित हैं, किस कार्य से संबंधित, व्यवसाय से। तो इसमें सुमेल नहीं है, वो पहचान करनी है आपको। तो सी नंबर ऑप्शन राइट होगा इसमें शेफर्ड कटलरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है। संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है ए नंबर कील नहर, बी पनामा नहर, सी सू नहर, डी स्वेज नहर। तो देखिए इसमें जो राइट होगा हमारा आंसर डी स्वेज नहर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरावली पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित नदी प्रणाली से द्विविभाजित होती है। ए चंबल और सरस्वती, बी चंबल और साबरमती, सी नर्मदा और बनास, डी लूणी और बनास। तो इसमें राइट होगा लूणी और बनास।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चक्रवात की दिशा क्या होती है? ए उत्तरी गोलार्ध के घड़ी की सुई के विपरीत और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के अनुकूल। बी उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के अनुकूल और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत। सी उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत। डी उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिणी गोलार्ध दोनों में घड़ी की सुई के अनुकूल। तो देखिए इसमें राइट होगा ए उत्तरी गोलार्ध की घड़ी के सुई के विपरीत और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी के सुई के अनुकूल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात की वायु की दिशा होती है? ए दक्षिणावर्त, बी वामावर्त, सी पश्चिम से पूर्व, डी पूर्व से पश्चिम। तो इसमें राइट होगा बी वामावर्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी गोलार्ध में चक्रवात की वायु की दिशा होती है? ए घड़ी की सुई के अनुकूल, बी घड़ी की सुई के विपरीत, सी कोई निश्चित दिशा नहीं, डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें राइट होगा ए नंबर ऑप्शन, घड़ी की सुई के अनुकूल। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु नदी का उद्गम स्थल है? ए रोहितांग दरा, बी शेषनाग झील, सी मानसरोवर झील, डी ममता तुंग हिमानी। तो देखिए इसमें राइट होगा हमारा आंसर सी मानसरोवर झील तिब्बत से। नेक्स्ट क्वेश्चन, टार्नेडो का मुख्य संबंध है? ए उत्तरी अमेरिका से, बी उत्तरी यूरोप से, सी चीन से, डी दक्षिण अफ्रीका से। तो इसमें राइट होगा ए उत्तरी अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइफून नामक चक्रवात से कौन सा क्षेत्र प्रभावित होता है? ए ऑस्ट्रेलिया, बी चीन सागर, सी पश्चिमी द्वीप समूह क्षेत्र, डी उपरोक्त सभी। तो इसमें राइट होगा बी चीन सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च दबाव वाली हवाएं जो केंद्र से बाहर की ओर चलती हैं क्या कहलाती है? ए चक्रवात, बी प्रति चक्रवात, सी तूफान, डी इनमें से कोई नहीं। इसमें राइट होगा बी प्रति चक्रवात।
नेक्स्ट क्वेश्चन, टोर्नेडो है एक अति उच्च दाब केंद्र, बी एक अति निम्न दाब केंद्र, सी एक अति उच्च समुद्र लहर, डी एक भूमंडलीय पवन। तो इसमें राइट होगा बी एक अति निम्न दाब केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, डोलड्रम क्या है? ए व्यापारिक हवाएं, बी भूमध्य रेखा के आसपास अल्प दाब क्षेत्र, सी बहुत अधिक आर्द्रता वाला क्षेत्र, डी सात सॉरी शांत समुद्रों वाला क्षेत्र। तो इसमें राइट होगा बी भूमध्य रेखा के आसपास अल्प दाब का क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है? A Bosporus, B Gibraltar, C Dover, D Bering. तो इसमें राइट होगा बी जिब्राल्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी धारा दक्षिणी अटलांटिक महासागर में धाराओं के एक पूर्ण वर्त के निर्माण में योगदान नहीं देती है? A Benguela, B Brazil, C Canary, D पश्चिमी पवन प्रवाह। तो इसमें राइट होगा सी कैनारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन शीत समुद्री धारा है? ए ब्राजील धारा, B Gulf Stream, C Kuroshio धारा, डी हम्बोल्ट धारा। तो इसमें राइट होगा डी हम्बोल्ट धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे जुड़वा खनिज कहा जाता है? ए तांबा एवं टिन, बी लौह अयस्क एवं कोयला, सी सीसा एवं जस्ता, डी सोना एवं चांदी। तो इसमें राइट होगा सी सीसा एवं जस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश में निकल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? ए रूस, बी क्यूबा, सी संयुक्त राज्य अमेरिका, डी म्यांमार। तो देखा आप इसके अंदर जो आंसर होगा ए रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिलिकॉन घाटी अवस्थित है? ए स्कॉटलैंड में, बी कैलिफोर्निया में, सी स्विस आल्प्स में, डी न्यू इंग्लैंड में। तो इसमें राइट होगा बी कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोहान्सबर्ग विख्यात है? ए स्वर्ण खनन हेतु, बी टिन खनन हेतु, सी अभ्रक खनन हेतु, डी लौह अयस्क खनन हेतु। इसमें राइट होगा ए स्वर्ण खनन हेतु।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में सबसे अधिक खनिज तेल से संचित भंडार है? A Iran, B Iraq, C Kuwait, D Saudi Arab. इसमें राइट होगा D Saudi Arab. Next question, विश्व का सबसे छोटा महासागर है? ए हिंद महासागर, बी अटलांटिक महासागर, सी आर्कटिक महासागर, डी प्रशांत महासागर। तो देखा आप, इसमें राइट होगा सी आर्कटिक महासागर, और बड़ा पूछ ले तो प्रशांत महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बरमूडा त्रिभुज किस महासागर में अवस्थित है? ए उत्तरी अटलांटिक महासागर, बी दक्षिणी अटलांटिक महासागर, सी उत्तरी प्रशांत महासागर, डी दक्षिणी प्रशांत महासागर। इसमें राइट होगा ए उत्तरी अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग घेरा हुआ है। ए पचास परसेंट, बी साठ परसेंट, सी seventy percent, D eighty percent. तो इसमें राइट होगा C seventy percent. Next question, Sargasso सागर अवस्थित है? ए प्रशांत महासागर, बी उत्तरी अटलांटिक महासागर, सी दक्षिणी अटलांटिक महासागर, डी हिंद महासागर। तो इसमें राइट होगा बी उत्तरी अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? ए फ्रांस, बी रूस, सी तुर्की, डी इंग्लैंड। तो इसमें आंसर हमारा राइट होगा बी रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुर्की के उत्तर में है काला सागर, कैस्पियन सागर, लाल सागर, भूमध्य सागर। तो इसमें राइट होगा ए काला सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे लवणीय सागर है? अरब सागर, भूमध्य सागर, लाल सागर, मृत सागर। तो इसमें राइट होगा डी मृत सागर, दो सौ चालीस परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार में तांबा का अग्रणी उत्पादक है? ए ऑस्ट्रेलिया, बी चीन, सी भारत, डी चिल्ली। इसमें राइट होगा D Chile. Next question, Australia में स्थित कालगुर्ली किसके लिए विख्यात हैं? ए स्वर्ण उत्पादन, बी उत्तम जलवायु, सी शिक्षा केंद्र, डी मुर्गी पालन। इसमें राइट होगा ए स्वर्ण उत्पादन, सोने की खान है, ध्यान रखें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के विशालतम स्वर्ण क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका की निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी में अवस्थित है? A Roggeveld, B Groot Swartberg, C Witwatersrand, D Drakensberg. तो इसमें राइट होगा C Witwatersrand. Next question, Canada की सडबरी खान से निकाला जाता है? ए निकेल, बी चांदी, सी प्लेटिनम, डी इनमें से सभी। तो इसमें राइट होगा सी प्लेटिनम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसका सुमेल नहीं है? ब्राजील धारा दक्षिण अटलांटिक महासागर, हम्बोल्ट धारा उत्तरी अटलांटिक महासागर, गल्फ स्ट्रीम धारा उत्तरी अटलांटिक महासागर, अगुलाहास धारा हिंद महासागर। इसमें होगा बी हम्बोल्ट धारा उत्तरी अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। महासागर धाराएं महासागर में जल का मंद भूपृष्ठ संचलन होती हैं। बी महासागर धाराएं पृथ्वी का ताप संतुलन बनाए रखने में सहायक होती हैं। सी महासागर धाराएं मुख्यतः सनातन पवनों द्वारा चलायमान होती हैं। डी महासागर धाराएं महासागर संरूपण द्वारा प्रभावित होती है। तो डी नंबर ऑप्शन राइट होगा इसमें, महासागर धाराएं महासागर संरूपण द्वारा प्रभावित होती है। चलते हम नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स। देखो थर्टी सिक्स में सॉरी थर्टी फाइव के अंदर जो डी हो रहा है एक दो तीन चार, इसमें सभी राइट होंगे, ध्यान रखें ए बी सी डी सभी। हाँ, अब देखिए थर्टी सिक्स क्वेश्चन, रेनेल जलधारा किस महासागर की जलधारा है? ए अटलांटिक महासागर, बी प्रशांत महासागर, सी हिंद महासागर, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसमें राइट होगा ए अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन गर्म जलधारा है? ए कैलिफोर्निया धारा, बी ब्राजील की धारा, सी वेनेजुएला धारा, डी लेब्राडोर धारा। इसमें बी राइट होगा, ब्राजील की जो जलधारा है वो गर्म जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रवाल भित्ति है जीवों द्वारा निर्मित एक समूह, बी समुद्री जीवों द्वारा निर्मित भित्ति, सी ऑस्ट्रेलिया के निकट स्थित एक गर्त, डी ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर पाया जाने वाला एक घास। तो इसमें बी राइट होगा, समुद्री जीवों द्वारा निर्मित भित्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा लौंग उत्पादक देश है? A Mexico, B Guatemala, C Zanzibar, D Bharat. तो इसमें राइट होगा C Zanzibar. Next question, Bharat सर्वश्रेष्ठ उत्पादक एवं उपभोक्ता है। ए चावल का, बी चाय का, सी तिलहन का, डी दाल का। तो इसमें राइट होगा बी चाय का। उत्पादन भी करता है, ध्यान रखें आप, और सबसे बड़ा उपभोक्ता भी कौन हुआ? भारत। दुनिया में सबसे ज्यादा चाय का उत्पादन चाइना करता है और उपभोक्ता में इंडिया है, ध्यान रखें आप, और व्यापार सबसे ज्यादा करने वाला श्रीलंका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रायद्वीप पठार के उपांत से नहीं निकलती है? A Yamuna, B Damodar, C Chambal, D Son. तो इसमें राइट होगा A Yamuna. Next question, dairy farming के लिए आवश्यकता होती है? ए अधिक पूंजी कम श्रम, बी कम पूंजी अधिक श्रम, सी अधिक पूंजी अधिक श्रम, डी कम पूंजी कम श्रम। तो इसमें राइट होगा सी अधिक पूंजी अधिक श्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिश्रित कृषि संबंधित है? ए एक ही फार्म पर दो या इससे अधिक फसलों की कृषि से, बी आधुनिक विधियों द्वारा खेती करने से, सी एक ही फर्म पर फसल उत्पादन एवं पशुपालन से, डी एक ही फर्म पर फसल उत्पादन एवं बागवानी से। तो इसमें राइट होगा सी एक ही फर्म पर फसल उत्पादन एवं पशुपालन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, बागानी कृषि की प्रमुख विशेषता है? ए एक फसली उत्पादन, बी विभिन्न समूहों में विविध फसलों का उत्पादन, सी बड़े फर्मों पर पशुपालन एवं फसल उत्पादन, डी फलदार वृक्षों की कृषि। तो इसमें राइट होगा हमारा आंसर ए एक फसली उत्पादन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कहवा उष्ण जलवायु की फसल है, बी कहवा की कृषि पहाड़ी ढालों पर की जाती है, सी जमैका का ब्लू माउंटेन कहवा विश्व में सर्वोच्च कोटि का कहवा माना जाता है। डी ग्रेट ब्रिटेन कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो देखा आप इसके अंदर डी राइट होगा, ग्रेट ब्रिटेन कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है, यह असत्य है। कहां है कहवा सबसे बड़ा? ब्राजील के अंदर, ध्यान रखें आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहवे के कुल उत्पादन का चालीस प्रतिशत से भी अधिक भाग प्राप्त होता है। ए लैटिन अमेरिका से, बी अफ्रीका से, सी एशिया से, डी उत्तरी अमेरिका से। तो इसमें राइट होगा ए लैटिन अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राजील किसका प्रमुख उत्पादक देश है? ए कोको का, बी कपास का, सी कॉफी का, डी तंबाकू का। तो ध्यान रखें इसमें सी राइट होगा, कॉफी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की कहवा मंडी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? A Rio de Janeiro, B Manaus, C Sao Paulo, D Santos. तो इसमें राइट होगा सी साओ पालो। I am P ध्यान रखिए क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राजील में कहवा का अधिक उत्पादन होने का प्रमुख कारण क्या है? ए भूमध्य रेखीय स्थिति, बी असमान धरातल, सी तकनीकी उन्नति, डी टेरा रोसा मृदा। तो इसमें सी राइट होगा, तकनीकी उन्नति। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहवा किस जलवायु की उपज है? ए उष्ण कटिबंधीय, बी शीत कटिबंधीय, सी शीतोष्ण कटिबंधीय, डी मध्य अक्षांशीय। इसमें राइट होगा ए उष्ण कटिबंधीय, ठीक है ना, ए राइट होगा। तो ये पचास क्वेश्चन थे आपके लिए जो मोस्ट I am P question है। आपने कम सुने होंगे ये क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में विश्व ज्योग्राफी के अंदर पूछे जाते हैं। कृषि हो गया, जलधारा से संबंधित है ये क्वेश्चन। इसी सीरीज में हम इसी प्रकार से आगे क्वेश्चन लेकर आते रहेंगे विश्व ज्योग्राफी और भारत ज्योग्राफी से संबंधित। आप निरंतर जुड़े रहिए मेरी क्लास से और फायदा लेते रहिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अगर क्लास पसंद आई तो लाइक और कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।